Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा 3.0 के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है और इसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर चेक कर सकते हैं। सात फरवरी को ये विज्ञापन जारी हुआ है और यहाँ पर जो आवेदन की तिथि है दोस्तों, ये 10 फरवरी से शुरू होगी और 23 फरवरी तक आप आवेदन कर सकते हैं। विलंब शुल्क के साथ रजिस्ट्रेशन और भुगतान की अंतिम तिथि 25 फरवरी है और 25 फरवरी के बाद आपको अवसर नहीं मिलेगा। विज्ञापन में क्या खास बातें हैं, सारी बातें मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा 3.0 से आरक्षण के लिए नए नियम लागू हो रहे हैं। तो इस पर एक कंप्लीट वीडियो मैंने पहले ही बना दिया था और अगर आप चाहें तो ये वीडियो वॉच कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे रहा हूँ। तो दोस्तों देखते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या खास बातें हैं। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय, मध्य विद्यालय यानी कि जूनियर, कक्षा नौ दस और ग्यारह बारह के अंतर्गत ये शिक्षक भर्ती होने जा रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच तक की विद्यालय अध्यापक, कक्षा छः से दस तक की विद्यालय अध्यापक और कक्षा ग्यारह से बारह तक के विद्यालय अध्यापक पद के लिए विषयवार एवं कोटिवार रिक्त प्रशासी विभाग द्वारा उपलब्ध कराने के बाद जो रिक्तियां होंगी वो अभी डिक्लेयर नहीं हुई हैं, आपको जल्द ही उपलब्ध हो जाएंगी ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये बात यहाँ पर कही जा रही है, मतलब एग्जैक्ट कितनी पोस्ट है ये अभी विज्ञापन में जारी नहीं किया गया है। विज्ञापन में सिर्फ आपकी बाकी चीज़ें बताई गई हैं सीटों को छोड़कर। तो अभ्यर्थियों की संख्या के अनुरूप परीक्षा का संचालन एक से अधिक चरणों में हो सकता है। आपको पता ही है कि सात से लेकर सत्रह मार्च के बीच में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। और इस विज्ञापन के लिए खास बात ये आप ध्यान दीजिएगा कि परीक्षा में शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक योग्यता और शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि CTET और STET के जो अपीयरिंग कैंडिडेट हैं उनको अपीयरिंग कैंडिडेट को सम्मिलित नहीं किया जाएगा, ये ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आप किसी भी स्टेट के हों, आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। राज्य सरकार द्वारा अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय-समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। कहा जा रहा है कि शिक्षा विभाग एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालय अध्यापकों के लिए यानी कि कक्षा एक से पाँच तक के लिए CTET का पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए या फिर BTET का पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। कक्षा छः से आठ के लिए CTET का पेपर टू या BTET का पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए। माध्यमिक विद्यालय कक्षा नौ से दस के अध्यापक और कक्षा छः से दस तक अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अध्यापकों तथा विशेष विद्यालय अध्यापकों के लिए यानी कि जो कक्षा नौ दस के लिए होंगे, STET का जो पेपर वन है क्वालिफाई होना चाहिए। STET का, ठीक है, जो बिहार की STET होती है उसका पेपर वन होना चाहिए कक्षा नौ दस के लिए।
और कक्षा छः से दस तक के लिए अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के लिए भी एस टी टी का पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। कक्षा ग्यारह बारह के लिए अगर आप, आप आवेदन कर रहे हैं तो एस टी टी का पेपर टू यहाँ पर क्वालिफाई होना चाहिए। दोस्तों ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि मैंने काफ़ी हाईलाइट करने का प्रयास किया है। कहा जा रहा है कि CTET अभ्यर्थियों के लिए BTET 2017 के लिए लागू प्रावधान के अनुसार सामान्य कोट के अभ्यर्थी को न्यूनतम 60 प्रतिशत अंक चाहिए, यानी कि CTET में या फिर BTET में अगर आपके 60 प्रतिशत अंक हैं, आप जनरल मेल कैंडिडेट हैं तो 60 प्रतिशत अंक यानी कि कुल 90 अंक आपको चाहिए। वहीं पर दोस्तों पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोट की महिला, ध्यान दीजिएगा सामान्य कोट की महिला यानी कि अदर स्टेट की जो महिलाएं होंगी वो भी सामान्य कोट में ही आएंगी, तो उनको भी यहाँ पर जो है बयासी अंक ही चाहिए, केवल पचपन प्रतिशत अंक उनको चाहिए। तो ये, ये बात आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये नोटिफिकेशन में दिया गया है कि CTET में सामान्य कोट के अभ्यर्थी को साठ प्रतिशत, जबकि पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोट की महिला जो उम्मीदवार हैं उनको पचपन प्रतिशत अंक की जरूरत पड़ेगी। वहीं पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और निःशक्त कोटि के उम्मीदवारों को, यानी कि अगर कोई दिव्यांग है तो उसको केवल पचास प्रतिशत अंक के आधार पर ही उत्तीर्ण माना जाएगा। तो ये बिल्कुल क्लियर कर लीजिएगा आप लोग, बार-बार जो है आप लोगों को कन्फ्यूजन रहता है, तो इस बार नोटिस में ये बात बिल्कुल क्लियर हो, हो गई है। विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता निर्धारित किया गया है। जैसे कि कक्षा एक से पाँच तक के लिए मैं एक लाइन में आपको बताता हूँ, यहाँ पर एलिजिबिलिटी काफ़ी दी गई है। आप ये समझिए कि कक्षा एक से पाँच तक के लिए अगर आप डीएलएड हैं या फिर बीटीसी हैं या कोई भी प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लो-, डिप्लोमा आपने किया हो, चाहे उसका कोई भी नाम हो, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक भी एलिजिबल हैं। और दोस्तों इसी के साथ ये भी कहा गया है कि कक्षा एक से पाँच तक के लिए विद्यालय अध्यापक के मूल कोट के पद पर नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग अभ्यर्थी को न्यूनतम निर्धारित अर्हता में पाँच प्रतिशत की छूट भी अनुमन्य रहेगी। ठीक है, ध्यान दीजिएगा कि NIOS द्वारा जो 18 महीने का पाठ्यक्रम है डीएलएड, उसको मान्य नहीं किया गया है। तो ये बात ध्यान दीजिएगा कि शिक्षा विभाग बिहार के पत्रांक के आलोक में NIOS द्वारा प्रदत्त 18 महीने के डीएलएड की उपाधि मान्य नहीं होगी। तो डीएलएड वाले जो NIOS डीएलएड वाले हैं वो आवेदन नहीं कर सकते हैं, NIOS डीएलएड को मान्य नहीं किया गया है। कक्षा छः से आठ तक के लिए गणित एवं विज्ञान विद्यालय अध्यापक, सामाजिक विज्ञान विद्यालय अध्यापक और भाषा विद्यालय अध्यापक के लिए, मतलब ये कुल तीन पद होंगे जूनियर के लिए।
इसमें दोनों, मतलब चाहे आप डीएलएड हो चाहे आप बीएड हो, आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी जानकारी आप लोग नोटिफिकेशन में जाके चेक कर लीजिएगा। अगर मैं एक एक बिंदु क्लियर करूंगा तो दो घंटे का वीडियो बनेगा और फिर आप लोगों को ही दिक्कत होगी। मैं मेन मेन बातें आप लोगों को बता देता हूं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर भी जूनियर में भी जो NIOS डीएलएड है वो मान्य नहीं होगा, स्पष्ट किया जा रहा है कई बार, ठीक है। कक्षा नौ से दस तथा कक्षा छः से दस तक के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो बीएड तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ आपने ऊपर देखा था कि STET का पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। ये पहले ही क्लियर कर दिया गया है कि STET पेपर वन चाहिए, ठीक है। मतलब अगर आप आवेदन कर रहे हैं कक्षा नौ दस के लिए या फिर कक्षा छः से दस तक के लिए अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत, तो STET का पेपर वन चाहिए, ग्यारह बारह के लिए पेपर टू चाहिए, ठीक है। बाकी जो संबंधित विषय हैं उससे संबंधित जो योग्यताएं हैं वो यहाँ पर क्लियर कर दी गई हैं। जैसे कि जो शारीरिक शिक्षा विषय के अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं या फिर संगीत विषय के लिए आवेदन करना चाहते हैं, ललित कला, नृत्य, कक्षा नौ दस के लिए विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, ये भी चीज़ यहाँ पर क्लियर की गई है। इसके अलावा दोस्तों कक्षा नौ से दस तक और कक्षा छः से दस तक, मतलब यहाँ पर बात की जा रही है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए, तो गणित, इसके अलावा विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए यहाँ पर अर्हता को क्लियर किया गया है। तो सारी बातें आप लोग बिल्कुल देख सकते हैं। कक्षा दस में यहाँ पर कहा जा रहा है कक्षा शिक्षा विभाग और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग की कक्षा ग्यारह से बारह एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के हेतु कक्षा छः से दस में कंप्यूटर विज्ञान विषय के लिए विद्यालय अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर दी गई है। तो इसमें जो है जैसे कि डोएक का जो ए लेवल है वो भी मान्य होगा। इसके अलावा ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त बी ई या बी टेक वाले भी मान्य होंगे। बहुत सारी एलिजिबिलिटी यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। तो साथ ही साथ ये भी है कि कंप्यूटर विज्ञान विषय के अभ्यर्थियों के लिए बीएड की योग्यता अनिवार्य नहीं है। अगर आप कंप्यूटर टीचर बनना चाहते हैं तो बीएड आपने नहीं भी किया है तब भी आपको कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी है, आप आवेदन कर पाएंगे। बाकी कक्षा ग्यारह से बारह तक के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर स्पष्ट की गई है। एक अगस्त 2023 से आपकी गणना, आपकी उम्र की गणना की जाएगी एक अगस्त 2023 से। ध्यान दीजिएगा कि कक्षा एक से पाँच और छः से आठ तक के लिए न्यूनतम एज 18 साल होनी चाहिए और 9, 10, 11, 12 के लिए न्यूनतम एज 21 साल होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो अधिकतम आयु है तो अनारक्षित पुरुष के लिए सैंतीस साल है, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पुरुष और महिला और अनारक्षित महिला के लिए चालीस वर्ष है।
अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए बयालीस वर्ष है। वार्धक्य सेवानिवृत्ति की आयु साठ वर्ष निर्धारित है। तो ये मिनिमम और मैक्सिमम एज लिमिट है। कुछ परंतु भी यहाँ पर दिए गए हैं, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। कुछ कंडीशनल यहाँ पर एज रिलैक्सेशन आपको प्रदान किया जाएगा। चयन प्रक्रिया के बारे में बात करें तो केवल आपका एक ही पेपर होना है। जैसे कि प्राइमरी के बारे में बात करें तो पेपर जो होगा वो तीन भागों में होगा। तो जो पहला भाग होगा वो भाषा अर्हता का होगा और जो दूसरा भाग होगा सामान्य अध्ययन का होगा, तीसरा भाग जो होगा इसमें वो आपके विषय से संबंधित रहेगा। तो यहाँ पर देख देख सकते हैं आप कि भाषा अर्हता में अंग्रेजी एवं हिंदी या उर्दू या बांग्ला भाषा का व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए। अर्हतांक कम से कम तीस प्रतिशत अंक होना चाहिए। और भाग दो में सामान्य अध्ययन के लिए प्राथमिक गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण शामिल है। उपरोक्त विषय पत्रों के पाठ्यक्रम या सीआरटी और एनसीईआरटी के से संबंधित होंगे, लेकिन इसका स्तर उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में रहेगा। इसके अलावा दोस्तों देखो यहाँ पर जो प्राइमरी के लिए पेपर होगा दो भागों में ही रहेगा, लेकिन अगर जूनियर के बारे में बात करें कक्षा छः से आठ तक के लिए टाइमिंग वही रहेगी, ढाई घंटे का ही पेपर होना है। सभी में 150 प्रश्न ही होने हैं, कुल 150 अंकों की परीक्षा होनी है, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। और कक्षा छः से आठ तक के लिए कहा जा रहा है कि जो पेपर होगा उसमें तीन पार्ट होंगे। पहला पार्ट लैंग्वेज क्वालिफाइंग वाला होगा, दूसरा पार्ट समान अध्ययन का होगा, तीसरा पार्ट होगा जो आपका विषय होगा उससे संबंधित रहेगा। ठीक है, इसी प्रकार से आपका जो है बाकी भी है कक्षा छः से दस तक के लिए, मतलब नौ दस और ग्यारह बारह सब आप यहाँ पर डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और कहीं पर कोई कन्फ्यूजन होगा तो आप उसके लिए नीचे कमेंट कीजिएगा। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये बात यहाँ पर हाईलाइट कर दी गई है, पहले ही आप देख सकते हैं। एक बात जरूर है कि सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी कम से कम चालीस प्रतिशत अंक लेकर आएंगे। ओबीसी के उम्मीदवारों को छत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को चौंतीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति महिलाओं तथा निःशक्त दिव्यांग उम्मीदवारों को बत्तीस प्रतिशत न्यूनतम अर्हतांक प्राप्त करना अनिवार्य है, अन्यथा वे परीक्षा से बाहर हो जाएंगे। तो ये क्वालिफाइंग कट ऑफ है, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। कोई भी इंटरव्यू इसमें नहीं होना है, बस परीक्षा दीजिए और नौकरी आपकी बिल्कुल तय है। आरक्षण का लाभ केवल जो बिहार के अभ्यर्थी हैं सिर्फ उन्हीं को मिलेगा। और कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो महिलाएं हैं अगर वो आरक्षण का लाभ लेना चाहती हैं तो इसके लिए जो बात की जाएगी कि उनका जो मतलब जाति प्रमाण पत्र होगा वो पिता पक्ष की ओर से निर्गत होना चाहिए, ये बात यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, तो इसके अलावा दोस्तों बाकी जो डिटेल्स है शुल्क के बारे में बात कर लेते हैं। शुल्क सात सौ पचास रुपये है, समझ लीजिए। एस सी एस टी के लिए दो सौ रुपये है और सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिला उम्मीदवारों के लिए दो सौ रुपये है, दिव्यांगों के लिए दो सौ रुपये है और अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए सात सौ पचास, मतलब अदर स्टेट के लिए भी यहाँ पर सात सौ पचास रुपये फीस आपको देनी पड़ेगी।
दस फरवरी से लेकर तेईस फरवरी तक आप आवेदन कर सकते हैं। लेट पेमेंट के साथ चौबीस पच्चीस तारीख को भी आप आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय आप ध्यान दीजिएगा कि जहां पर माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा एस टी टी का कॉलम होगा तो रिजल्ट कार्ड नंबर के स्थान पर B S E B unique I D number भरी जाएगी और निर्गत तिथि के स्थान पर परीक्षा फल प्रकाशन की तिथि भरी जाएगी। CTET उत्तीर्ण उम्मीदवार जो होंगे वो सीरियल नंबर और निर्गत तिथि डालेंगे। तो ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर दी गई हैं, यानी कि नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद आपको हर बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। और यही है पूरा कंप्लीट नोटिफिकेशन। अगर कहीं पर कोई डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा। हालांकि कुछ टॉपिक यहाँ पर जैसे कि विषय हो गया, इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें होंगी जब फॉर्म भरे जाएंगे उसके बाद, तो तमाम चीज़ों पर एक डेडिकेटेड वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। अगर अभी भी किसी बिंदु पर आपको लोगों को कोई चर्चा करनी है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा कि क्या बिंदु क्लियर नहीं हुआ है, उस पर अलग से मैं आप लोगों को हर बात क्लियर कर दूंगा। तो इस वीडियो को दोस्तों प्लीज़ लाइक और शेयर आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा और अधिक जानकारी के लिए चैनल से चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी कोई नई जानकारी आए सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। धन्यवाद। Please do like and share.